Hello friends, good morning. मैं अशोक और आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel A K official stenography series में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए dictation सत्तर शब्द प्रति मिनट लेकर आया हूं। दोस्तों, यह dictation Rajasthan high court, विधानसभा, SSC, SSB, BSF, CRPF, CISF, ITBP, NTPC, railway और भी ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जिनमें यह dictation डिक्टेट की जाती है। दोस्तों, dictation के साथ साथ आपको विराम चिन्ह, कोमा और शब्द शुद्धि के बारे में भी बताया जाएगा। दोस्तों, अगर आप लोग स्टेनो सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने वीडियो बना रखे हैं, आप लोग प्लेलिस्ट में जाके वीडियो देख सकते हैं और स्टेनो सीख सकते हैं। दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि प्रतिदिन आपको नई नई dictation मिल सके। और दोस्तों, आपको dictation की जो PDF है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। तो दोस्तों, चलिए अब हम dictation को स्टार्ट करते हैं। dictation स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। संसद में हाल ही में पारित कृषि बिल निश्चित ही प्रकृति से उग्र सुधारवादी है। विराम। इनका उद्देश्य उस मौजूदा व्यवस्था में सुधार लाना है जिसके तहत किसान को उसकी उपज मंडी में सरकार द्वारा तय न्यूनतम समर्थन मूल्य पर बेचनी पड़ती है। विराम। अब किसान निजी कंपनियों के साथ करार कर सकेगा या उनको अपनी फसल बेच सकेगा। विराम। कुछ लोग किसानों को उनकी फसल को एमएसपी पर बेचने को मनमानी मानते हैं, कोमा जबकि अन्य इसे एक सुरक्षा तंत्र समझते हैं, कोमा जहां पर किसान को कम से कम न्यूनतम मूल्य का आश्वासन तो होता है। विराम। यही वजह है कि बिल पर ध्रुवीकृत प्रतिक्रियाएं आई हैं। भारत के पास दुनिया में कृषि का पावर हाउस बनने की भारी क्षमता है। विराम। दुनिया के तमाम देशों के प्रमुख शहरों में सुपरमार्केट दूध, कोमा चीज़, कोमा मक्खन, कोमा सब्जियों और पोल्ट्री का दूरस्थ देशों से लाकर भंडारण करते हैं विराम। थाईलैंड और ऑस्ट्रेलिया दुनिया में बड़े पैमाने पर कृषि उत्पादों की आपूर्ति करते हैं कॉमा लेकिन भारत नहीं विराम। पश्चिम में पीनट बटर एक अनिवार्य चीज़ है विराम। भारत के अनेक हिस्सों में बड़ी मात्रा में मूंगफली उगाई जाती है, लेकिन हम पीनट बटर का निर्यात नहीं करते हैं विराम। हम अपने किसान को इस तरह के व्यापार की अनुमति नहीं देते हैं विराम। भारतीय शहरी मध्यम वर्ग भोजन की कीमतों को कम करता है और इसलिए किसान से सहानुभूति हो कॉमा लेकिन उसे मुक्त बाजार नहीं मिले विराम। सरकार इस नीति में पूरी तरह शामिल रही है विराम। उसने सुनिश्चित किया कि किसान जिंदा तो रहे पर कभी फले फूले नहीं विराम। इन कृषि बिलों से लंबी अवधि में देश के कृषि क्षेत्र में भारी ग्रोथ हो सकती है विराम। इसके लिए हमें निजी क्षेत्र की ज़रूरत होगी कॉमा जो पूंजी लगाएंगे कॉमा खरीदारों में प्रतिस्पर्धा व बोर्डिंग के साथ ही इस सेक्टर में कई अवसर पैदा होंगे विराम। इसका मतलब यह नहीं है कि नए कृषि बिल को लेकर कोई समस्या नहीं है या इन बिलों के पास होने के बाद सब कुछ अत्यंत आसान हो गया है विराम। कुछ वास्तविक चिंताएं हैं और यह तीन व्यापक श्रेणियों से जुड़ी हैं विराम। पहला, किसान और ताकतवर और खरीदार के बीच शक्ति का अंतर विराम। कृषि में निजी सौदों और करार की अनुमति तो ठीक है कॉमा लेकिन एक कमज़ोर किसान अच्छी कीमत के लिए सौदेबाजी नहीं कर सकता विराम। इसका एकमात्र तरीका किसी तरह का शक्ति संतुलन बनाना हो सकता है और यह किसानों की सामूहिकता से आ सकता है विराम। किसानों की तरफ से उनकी यूनियनें या उनके अधिकार को सुनिश्चित करने वाले लोग सौदेबाजी करें विराम। इस पर तमाम राज्य सरकारों को अब ध्यान देना चाहिए विराम। शक्ति के अंतर का समाधान किसान की ताकत को बढ़ाने के लिए हो, न कि उसे आने वाली पीढ़ियों तक सरकार के चंगुल में रखकर उसका विकास रोकने के लिए विराम। दूसरी चिंता क्रियान्वयन पर सरकार के ट्रैक रिकॉर्ड को लेकर है विराम। अब तक ऐसा हुआ है कि महान इरादा कॉमा निर्णायक घोषणा और चारों ओर प्रशंसा के बाद भी उसे लागू करने में अनेक समस्याएं आ रही हैं विराम। इसे ठीक करने की ज़रूरत है विराम। हालांकि इस सरकार की हर घोषणा के बाद उसकी इतनी तारीफ़ की जाती है कि लागू करने से संबंधित कोई भी दिक्कत नज़रअंदाज हो जाती है विराम। इसी वजह से एक साल या उससे अधिक समय से जितनी शानदार घोषणाएं रहीं कॉमा उनका क्रियान्वयन वैसा नहीं रहा विराम। कृषि बिल का भी यह हश्र हो सकता है, लेकिन इस बार इससे करोड़ों लोगों की आजीविका जुड़ी है। विराम। अगर इसमें त्रुटि हुई तो यह वास्तव में बहुत गलत हो जाएगा, इसलिए ईमानदारी से समस्याओं को पहचाना जाए। विराम। दोस्तों, मुझे आशा है कि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। और दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि प्रतिदिन आपको नई नई डिक्टेशन मिल सकें। और दोस्तों, इस डिक्टेशन का जो PDF है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। Thank you दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।